Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTAK, मैं हूं रजत देवगन। आज भारतीय बाजारों की शुरुआत धमाके के साथ हुई, जोरदार तेजी के साथ। पिछले सत्र में अमेरिकन मार्केट्स ढाई परसेंट से तीन परसेंट का मूव दे गए थे। एशियाई बाजारों का मूड माहौल बहुत बेहतर था। एसजीएक्स निफ्टी बता रहा था कि 200 से 220 अंकों का गैप अप देखने को मिल सकता है और बिल्कुल उसी तर्ज पे ओपन हो गए। 221 पॉइंट्स के गैप अप के साथ सीधा निफ्टी खुला सोलह के लेवल पे, लेकिन उसके बाद दिन भर एक रेंज में फंसते हुए नजर आए। आप देख रहे हैं BIZTAK पे हमारी स्पेशल रिपोर्ट, लेकिन एक और स्पेशल ऑफर है आप व्यूअर्स के लिए, वो है 5paisa की ओर से। डाउनलोड कीजिए 5paisa app, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। टाइप कीजिए coupon code L T one fifty और पाएं एक्साइटिंग ऑफर्स। 5paisa के जरिए आप किसी भी इक्विटीज, Mutual Funds और आईपीओज में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी जीरो परसेंट ब्रोकरेज और फ्लैट ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर पर। तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa app. अब तो सबको पता है निवेश हुआ आसान और लाभदायक। Happy trading and investing. आज के दिन का हाई है सोलह हजार पांच सौ अठासी। जाते जाते थोड़ा सरेंडर जरूर हो गए, आज सोलह हजार चार सौ नब्बे का लो भी लगा दिया। क्लोजिंग एडजस्टेड बेसिस पे देखोगे तो आप सोलह हजार पांच सौ बीस की है, फिर भी एक सौ अस्सी अंकों की बढ़त क्लोज टू क्लोज बेसिस पे निफ्टी ने दिखा दी। निफ्टी बैंक पैंतीस हजार नौ सौ बहत्तर के लेवल पे बंद हुआ है, दो सौ इक्यावन अंकों की बढ़त के साथ। रिलेटिवली अंडर परफॉर्म कर रहे थे बैंक्स आज, क्योंकि ऊपरी स्तरों पर हुई थी मुनाफा वसूली। हाल फिलहाल में बहुत स्ट्रांग मूव बैंकिंग में मिल चुका है। सेंसेक्स छह सौ उनतीस अंक बढ़कर बंद हुआ है पचपन हजार तीन सौ सत्तानवे के लेवल पे अच्छी तेजी के साथ। चढ़ क्या रहा था? Reliance Industries, Infosys, TCS, HDFC bank, SBI सभी सपोर्ट दिग्गज stocks की तरफ से मिलता चला गया। उसके कारण आज आप देखोगे कि बाजार में एक तो मूव बहुत तगड़ा मिल गया था शुरुआती सत्र में और उसके बाद कहीं ना कहीं संभल रहे थे। लेटर हाफ में थोड़ा सा सरेंडर हो गए। एडवांस डिक्लाइंस चौंतीस शेयर्स हरे निशान में और सोलह शेयर्स निफ्टी के लाल निशान में बंद हुए हैं। लेकिन जो चढ़ा उसमें पहले पायदान पे है ओएनजीसी। आज पौने चार परसेंट की छलांग इस स्टॉक की। Tech Mahindra, TCS, HCL Tech, ITs का तो बोलबाला था। आज आईटी stocks में दमदार एक्शन देखने को मिल रहा था। लगभग पौने तीन परसेंट से साढ़े तीन परसेंट का मूव इन तमाम दिग्गज stocks में। reliance इंडस्ट्रीज ने सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट किया है मार्केट में आज, ढाई परसेंट reliance इंडस्ट्रीज शुरुआती टिक में ही ढाई परसेंट से तीन परसेंट का मूव दे गया था। निफ्टी लूजर्स में रिजल्ट्स इंपैक्ट एचडीएफसी लाइफ, कल से ही स्टॉक में जब से नतीजे आए तब से मुनाफा वसूली हो रही है, आज भी दो परसेंट टूटा है। एमएनएम में मुनाफा वसूली देखने को मिली, पौने दो परसेंट ये हल्का हो गया। Sun Pharma, Eicher Motors, Kotak bank इन stocks में थी प्रॉफिट बुकिंग। लेकिन सेक्टर स्पेसिफिक जो पहले लाइमलाइट में आया और बाजार खुलने से जस्ट पहले एक खबर आ गई oil एंड गैस सेक्टर पे। जी हां, तेल कंपनियों को एक बड़ी राहत सरकार ने दे दी। राहत ये कि हाल फिलहाल में विंडफॉल टैक्स का अनाउंसमेंट सरकार ने किया था। विंडफॉल टैक्स को सरकार ने अब घटा दिया है। अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में गिरावट के चलते ये टैक्स घटाया गया है, क्योंकि क्रूड की कीमतें हाल फिलहाल में थोड़ी ठंडी हुई हैं, इसके चलते इस टैक्स को घटाया गया। क्रूड oil पर विंडफॉल टैक्स तेईस हजार दो सौ पचास रुपए से घटाकर सत्रह हजार रुपए प्रति टन कर दिया गया। डीजल पर एक्सपोर्ट ड्यूटी तेरह रुपए से घटाकर दस रुपए प्रति लीटर कर दी गई। इसमें एक रुपए रोड इंफ्रा सेस भी शामिल है।
पेट्रोल से एक्सपोर्ट ड्यूटी को हटा दिया गया। एटीएफ पर एक्सपोर्ट ड्यूटी छह रुपए से घटाकर चार रुपए प्रति लीटर कर दी गई और ये जो दरें हैं ये आज से ही लागू हो गई। तो इसका एक इंपैक्ट था। आज जैसे ही बाजार खुला वैसे ही oil रिलेटेड कंपनियां जो oil प्रोड्यूसर्स हैं और रिफाइनर्स हैं उनके stocks में एकदम से तेजी बन गई। जैसे कि चेन्नई पेट्रो सवा सात परसेंट से ज्यादा की छलांग लगा गया। सरकार ने जो विंडफॉल टैक्स घटाया है उसका एक बड़ा इंपैक्ट oil India पे पड़ गया, छह परसेंट ये ऊपर था, एमआरपीएल पांच परसेंट ऊपर, ओएनजीसी जो बहुत ज्यादा पिटाई झेल रहा था हाल फिलहाल में आज के सत्र में पौने चार परसेंट ऊपर था। कल भी एक अटेम्प्ट इसने लिया था लेकिन टिका टिक नहीं पाया हाई लेवल पे, आज तेज हो गया लगभग पौने चार परसेंट। और reliance इंडस्ट्रीज सबसे दिग्गज कंपनी, आज इस कंपनी का स्टॉक ढाई परसेंट ऊपर था। बाईस जुलाई को कंपनी के नतीजे भी आने हैं। दूसरा जो प्रमुख सेक्टर था जिसकी वजह से आज बाजार में जोरदार तेजी बनी है वो है IT. लोअर एंड से बहुत स्मार्ट रिकवरी stocks कर गए, चाहे वो मिड कैप्स हो या फिर दिग्गज। पहले mid cap stocks देखिए आप, रैमको सिस्टम्स 11 परसेंट ऊपर, एलएनटी टेक्नोलॉजी सर्विसेज साढ़े छह परसेंट ऊपर, फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन साढ़े पांच परसेंट चढ़ा है, परसिस्टेंट, केपीआईटी टेक, एम्फेसिस जैसे stocks पांच परसेंट से साढ़े पांच परसेंट मजबूत होते हुए नजर आए। इसके अलावा कोफोर्ज चार परसेंट चढ़ा है, टेक महिंद्रा साढ़े तीन परसेंट, माइंट्री तीन परसेंट, एल एन टी इन्फोटेक तीन परसेंट और दिग्गज कंपनियां TCS, एचसीएल टेक, इन्फोसिस पौने दो परसेंट से लगभग तीन परसेंट का रिटर्न। और TCS तो कर रहा था कमाल, तीन परसेंट के करीब इंट्राडे में TCS का रिटर्न आया है। स्ट्रॉन्ग मूव था आज बहुत समय बाद। मेटल्स, वेदांता क्योंकि डिक्लेयर किया है अंतरिम डिविडेंड, ये सेकंड इंटरिम डिविडेंड है जो वेदांता ने डिक्लेयर किया है 19.5 रुपीस प्रति शेयर का, उसका इंपैक्ट आज स्टॉक पे पड़ गया, छह परसेंट ये ऊपर था। एपीएल अपोलो ढाई परसेंट चढ़ा है, steel authority, NALCO, Hind copper और जेएसपीएल जैसे stocks में आज हरियाली देखने को मिली। एफएमसीजी में हिंदुस्तान यूनिलीवर के नतीजे बहुत दमदार आए थे। एचयूएल का स्टॉक डेढ़ परसेंट चढ़ा, लेकिन जो ज्यादा चढ़ गए उसमें था वरुण बेवरेजेस, इमामी, इन stocks में रिलेटिवली आउट परफॉर्मेंस देखने को मिली है। डाबर डेढ़ परसेंट चढ़ता हुआ नजर आया। नेस्ले, ब्रिटानिया, इन stocks में एक्शन स्ट्रांग था और आईटीसी जस्ट 300 के लेवल को छूते छूते रह गया। आज के दिन का हाई है 299.5, एक percent close to close ITC का स्टॉक आज बढ़ा है। बैंक्स, शुरुआत तो तेज तेजी के साथ हुई थी लेकिन ऊपरी स्तरों पर थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग झेल रहे थे, लेकिन फिर भी जो हरे निशान में बंद होने में कामयाब रहे उसमें था State Bank of India, strong move था, नो डाउट दो परसेंट की तेजी थी स्टॉक में। एयू बैंक डेढ़ परसेंट चढ़ा, एचडीएफसी बैंक, इंडसइंड बैंक, इन stocks में एक परसेंट के रिटर्न आए और एक्सिस बैंक हायर लेवल पे थोड़ा सा हल्का हो गया स्टॉक, लेकिन फिर भी आधे फीसदी के गेन दिखा गया। एफएनओ गेनर्स में एलएनटी टेक्नोलॉजी सर्विसेज लगभग सात परसेंट चढ़ा है, Vedanta, Persistent, First Source Solutions और एम्फेसिस, इन stocks में एक्शन स्ट्रॉन्ग है और एक्शन स्ट्रॉन्ग क्या पांच परसेंट से छह परसेंट वायदा कारोबार के शेयर्स में एक्शन है और बोलबाला तो IT कंपनियों का ही था। एफएनओ लूजर्स में आप पाएंगे आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड, रिजल्ट्स का रिएक्शन था, चार परसेंट ये हल्का हो गया। हेवल्स यहां पर तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिली। एचपीसीएल, पॉलीकैब और टॉरेंट पावर जैसे stocks आज वायदा कारोबार पे मुनाफा वसूली इन stocks में। mid cap गेनर्स की सूची तो बहुत लंबी है, जब बाजार ही एक सौ छियासठ, एक सौ सड़सठ अंक चढ़ा हो तो mid cap stocks का तो जबरदस्त मूव लगभग तय ही होता हुआ नजर आएगा। उसमें एस्ट्रा माइक्रो लेटर हाफ में बहुत स्ट्रॉन्ग मूव था, चौदह परसेंट चढ़ गया। अनंत राज ग्यारह परसेंट उछला है। केपीआर मिल बहुत समय बाद जबरदस्त तेजी में आया और साढ़े आठ परसेंट के रिटर्न डिलीवर कर गया, लोअर लेवल से अच्छी खरीदारी थी। आवास फाइनेंशियल्स, लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स जैसे stocks आठ परसेंट चढ़े हैं। पीएनबी हाउसिंग साढ़े छह percent, India Bulls real estate, Triveni turbine, इन stocks में साढ़े पांच परसेंट का मूव था। धानी और कैपलिन पॉइंट जैसे stocks में पांच पांच परसेंट के रिटर्न डिलीवर हुए हैं। बाजार बंद होने के बाद दो इंपॉर्टेंट नतीजे आए हैं, एक है बैंकिंग सेक्टर से और एक है आईटी सेक्टर से। सबसे पहले बैंकिंग में इंडसइंड बैंक के नतीजे देखिए आप। रिजल्ट्स डिसअपॉइंट कर गए क्योंकि प्रोविजनिंग ज्यादा करनी पड़ गई है और एनपीए की पिक्चर थोड़ी बिगड़ी है। मुनाफे की फिगर 1016 करोड़ से बढ़कर 1631 करोड़ है, इकसठ परसेंट की ग्रोथ है सालाना आधार पर, यह बेहतर है। नेट इंटरेस्ट इनकम तीन हजार पाँच सौ तिरसठ पॉइंट सात करोड़ से बढ़कर चार हजार एक सौ पच्चीस पॉइंट दो करोड़ पहुंची है, सोलह परसेंट के आसपास की ग्रोथ ये है, ये भी अनुमान के मुताबिक है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन अगर आप वाई एन वाई बेसिस पे भी देख लो तब भी फोर पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट से बढ़कर फोर पॉइंट टू वन परसेंट हुए हैं और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी फोर पॉइंट टू जीरो परसेंट से बढ़कर फोर पॉइंट टू वन परसेंट हुए हैं, तो ये भी ठीक है। लेकिन कंपनी ने, बैंक ने बोला है, मैनेजमेंट ने, कि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नेट इंटरेस्ट मार्जिन 4.15 परसेंट से 4.25 परसेंट के बीच रहेंगे फॉर एफ वाई ट्वेंटी थ्री इस फिस्कल के लिए। अब दिक्कत शुरू होती है प्रोविजनिंग के फ्रंट पे। एक हज़ार दो सौ इक्यावन करोड़ से बढ़कर एक हज़ार चार सौ इकसठ करोड़ की प्रोविजनिंग तिमाही दर तिमाही आधार पर। ग्रॉस एनपीए 2.27 परसेंट से बढ़कर 2.35 परसेंट तिमाही दर तिमाही आधार पर, तो ये दिक्कत है। नेट एनपीए 0.64 परसेंट से बढ़कर 0.67 परसेंट तिमाही दर तिमाही आधार पर। अगर वैल्यू टर्म्स में देखोगे तो ग्रॉस एनपीए 5,517 करोड़ से बढ़कर 5,933 करोड़ आए हैं, लगभग साढ़े सात परसेंट का जंप है तिमाही दर तिमाही आधार पर। और नेट एनपीए 1,530 करोड़ से बढ़कर 1,661 करोड़ आए हैं, लगभग साढ़े आठ परसेंट का जंप है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। तो अगर इसको समराइज किया जाए, क्वार्टर वन नतीजे इंडसइंड बैंक के मुनाफा तो ठीक नजर आ रहा है, एनआईआई इन लाइन नजर आ रही है, लेकिन ऊपर से नेट इंटरेस्ट मार्जिन भी बेहतर नजर आ रहे हैं, पर प्रोविजनिंग ज्यादा करनी पड़ गई और साथ ही साथ ग्रॉस एनपीए और net NPA quarter on quarter basis पे बढ़े हैं, तो इससे कहीं ना कहीं तनाव होगा। हो सकता है कि स्टॉक प्राइस कल थोड़ा इसको एडजस्ट करता हुआ नजर आए नतीजों को और ऊपरी स्तरों पर थोड़ी मुनाफा वसूली देखने को मिले। दूसरा है विप्रो। क्वार्टर वन के जो नतीजे आए हैं बिल्कुल डिसअपॉइंट करके गए हैं। मुनाफे के फिगर तीन हज़ार सतासी करोड़ से घटकर दो हज़ार पांच सौ तिरसठ पॉइंट छह करोड़ रही है, बहुत स्ट्रॉन्ग डेंट है और ये तिमाही दर तिमाही आधार पर है। आय 20,860 करोड़ से बढ़कर 21,528 करोड़ हुई है, लगभग सवा तीन परसेंट का इजाफा देखने को मिला, हमारे अनुमान के मुताबिक है। डॉलर आय लगभग फ्लैट है 2735.5 मिलियन यूएस डॉलर्स पर और कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ जो है वो 2.1 परसेंट की हुई है, अनुमान 2.5 परसेंट का था। दिक्कत शुरू होती है कामकाजी मुनाफे के फ्रंट पे। फिगर 3505 करोड़ से घटकर करोड़ आई है, लगभग सवा नौ परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और ये तनाव कहीं ना कहीं स्टॉक प्राइस पे कल रिफ्लेक्ट हो सकता है। मार्जिन सत्रह परसेंट से घटकर पंद्रह परसेंट आए हैं, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि लगभग साढ़े सोलह परसेंट के आसपास आएंगे, वो भी ठीक नहीं है। एट्रिशन कंपनी ने बोला है कि 23.8 परसेंट से घटकर 23.3 परसेंट रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, लेकिन अगर एक साल पहले देखोगे तो एट्रिशन मात्र 15.5 परसेंट का था और 1.1 बिलियन यूएस डॉलर्स की 18 बड़ी डील्स जो हैं वो कंपनी ने जीती हैं। गाइडेंस कंपनी ने थोड़ी बेहतर दे दी है। डॉलर आय वो समझ रहे हैं 2817 से 2872 मिलियन यूएस डॉलर्स के करीब संभव है क्वार्टर टू में, और डॉलर आय की ग्रोथ तीन से पाँच परसेंट एक्सपेक्टेड है क्वार्टर टू में। लेकिन अगर नतीजों को ओवरऑल समराइज किया जाए तो मुनाफा बिल्कुल भी ठीक नहीं है, बहुत तगड़ा डेंट पड़ा है। ऊपर से आय इनलाइन है, कामकाजी मुनाफे के फ्रंट पे डिसअपॉइंटमेंट है और मार्जिन के फ्रंट पे भी डिसअपॉइंटमेंट है। तो इंडसइंड बैंक और विप्रो के नतीजे हम कहेंगे कि अनुमान के मुताबिक उतने एक्साइटिंग नहीं आए हैं। अब आगे क्या होगा, देखिए कल इंपॉर्टेंट ये है कि बड़े सेंट्रल बैंक्स की बैठक है और वो बहुत क्लोजली ट्रैक की जाएगी। यूरोपियन सेंट्रल बैंक की बैठक है और साथ साथ बैंक ऑफ जापान भी अब मॉनेटरी पॉलिसी पेश करेगा, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है जो हम ट्रैक कर रहे हैं। अमेरिकी बाजारों की चाल पर निर्भर करेंगे, क्योंकि कल के सत्र में आपने देखा था कि बाजार में जो तेजी बनी थी अमेरिकन मार्केट्स पे और रिजल्ट्स को फैक्टर इन करके ही यहाँ पर तेजी बनती चली जा रही है, उसका एक रिफ्लेक्शन एशियन मार्केट्स पे और इंडियन मार्केट्स पे भी दिखा। तो बिल्कुल उसी सेटअप पे अभी आगे भी काम होता हुआ नजर आएगा। बाजार में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा खरीदारी हो चुकी है, जो लोअर लेवल से पलटे हैं और जो रिजल्ट सीजन जब से शुरू हुआ है तब से हम देख रहे हैं कि बाजार बहुत बेहतर तेज़ी बनाता चला जा रहा है, क्योंकि जितनी हम एक्सपेक्टेशन करके चल रहे थे रिजल्ट्स की, बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिन्होंने उससे थोड़ा बेहतर डिलीवर कर दिया है। इसके चलते आप देख रहे हो कि धीरे-धीरे करके एफ आई एस की भी थोड़ी-थोड़ी बाइंग निकल के आई है और इतनी स्ट्रांगली सेलिंग वो इन लेवल्स पे नहीं कर रहे हैं। तो ठीक है, जब तक ऐसा बिहेवियर रहता है तो बाय एंड डिप्स की मार्केट बनती हुई नजर आएगी, लेकिन इन लेवल्स पे थोड़ा कॉशियस रहिए, पोजीशंस को थोड़ी हल्की रखिए। तेजी की पोजीशन अगर बनानी है तो गिरावट पर ही बनाइए। इंपॉर्टेंट लेवल्स जो निफ्टी के हैं वो 16,200 से 16,350 की एक रेंज है जिसको बाजार बहुत अच्छी तरीके से रिस्पेक्ट करेगा। इन लेवल्स पे आते हैं तो फिर से खरीदारी करने का मौका होगा। ऊपर 16,650, 16,700 के आसपास एक हर्डल है, इतना इजीली क्रॉस करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, या बाय एंड डिप्स की मार्केट बनती हुई नजर आएगी और स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट तगड़ी देखने को मिलेगी। कल के सत्र में भी बहुत नतीजे हैं। कल तो इनफैक्ट एफएनओ डेरिवेटिव मार्केट में और साथ साथ कैश मार्केट में बहुत नतीजे आने हैं। Can Fin Homes, Mphasis, Persistent, PVR, SRF जैसी कंपनियां वायदा कारोबार पर नतीजे पेश करेंगी और कैश में Cyient, GSFC, Hind Zinc, IDBI, ICICI Securities, Kajaria जैसी जो कंपनियां हैं इनके नतीजे आने हैं। तो रिजल्ट हैवी डे रहने वाला है, एक्शन पैक डे रहने वाला है, लेकिन आज हायर लेवल पे थोड़े से प्रॉफिट बुकिंग के संकेत देखने को मिले हैं। लेकिन ग्लोबल पिक्चर कैसी डेवलप होती है और ग्लोबल मार्केट्स कैसे बिहेव करते हैं ये भी कहीं ना कहीं कंसिडर करना होगा।